दोस्तो सब्सक्राइब किजिए Mr. Health Benefit को और इस बेल आइकन को दमाएं हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए Hello Friends, Welcome back to my channel Friends, आज के जो टोपिक रहेगा हमारा आगों के नीचे जो काले गेरे आ जाते हैं ट्रस्ट के कारण, जादा काम करने के कारण शारी के कमजोरी के कारण जो हो जाता है हाल में आपको जो नुशका बात होंगा उसके आप मात्र तीन दिनों के अंदर आप अपने काले दाक सलकर को बिलकुल्चर से खतम कर सकते हैं तो दोस्तो चलिए इस नुशका को तयार करते हैं उसके लिए आपको मेरी वीडियो पूरी इलास्ट तक देखनी है दोस्तो सबसे पहले हमें लेना है ऐलोवेरा जेल दोस्तों हम इसके अंदर पैता जेल का ऐलोवेरा जेल यूज करेंगे और आप किसी भी ब्रांड का ऐलोवेरा जेल यूज कर सकते हैं और आपके घर में अगर ऐलोवेरा का पोदा है तो आप उसके अंदर से भी जेल निकाल के यूज कर सकते हैं दोस्तों इसके अंदर हम थोड़ा सा ऐलोवेरा जेल ले लेंगे ये हमने थोड़ा सा एलोवेरा जेल ले लिया दोस्तों हमने एलोवेरा जेल उतना ही लिया है जितना हमें डार सरकर के लिए ज़रूत बंदे क्योंकि डार सरकर का एरिया बहुत ही कम होता है और दोस्तों दूसरी चीज़ हम इसकेंदर लेंगे ग्रिसलीन दोस्तों grixelin हमारे skin के लिए बहुत ही जादा फायदा बनर होती है और हमारे चेहरे को बहुत ही जादा निखार देती है और grixelin को यूज़ करने से हमारे चेहरे पे बहुत ही जादा benefit मिलते हैं दोस्तों इसके अंदर हम डाले है कम सब्सक्राइब चार से लेके 5 बून डिसलीन की ये हमने 4 पाइंच बूते गिरीसलीन की डाल दी है और फिर इसके अंदर तीजी लेंगे हम इसके अंदर गुलाब जल गुलाब-जल दे के लिए बहुत जादा बैश्ट होता है ये हमारे रॉन्चित्र जाकर गंधर देश्ट को बिल्कूल ख़ता है ये हमारे चे हमें के कालेपन को निकाल देता और AMारे निखानाने लेका बहुत पैदमेंद होता है दोस्तो इसके अंदर चार से लेकर पांच भून धम गुलाब जल्की डाल लेके दोस्तो यह अब हमने तीनों चीजे इसके अंदर डाल दीगें अब इसको आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लेजिए यह देखे दोस्तो हमारा में उसका यह तयार हो चुका है दोस्तो डाल सरकर का इससा बहुत ही थोड़ा होता है इसलिए मैंने बहुत ही कम बनाया और आपको भी इतना ही नुश्का बनाना है दोस्तो इसको लगाने किस तरीके से आपको रात को सोते समय आप इसको लीजिए और अपने आँखों के नीचे जो काले घेरे हो रहे हैं उन पर अच्छी तरीके से एक मिरत लग आप मसाज किजिए और आपको मसाज करने के बाद इसको इसी छोड़ देना है और उसके बाद आपको सो जाना है आप सुबह को अपने चेरे को ताजे पानी से दोलीजिए दोस्तों एक बात का धियान रखना है आपको कि आपके आँखों के अंदर ना जाए क्योंकि आपके आँखों के अंदर गया यह तो आपके आँखों में जरन पेदा कर देगा यह इसी निए धियान रखें कि आपके आँखों में न आ जाए आप तिर सुबह को उठेंगे तो आप अपने चेरे को धोने के बाद देखेंगे कि आपके चेरे पे थोड़ा सा इंप्रूमेंट दीखेगा आप इसको लगादार इसी तरीके से करते रहेंगे तो आपके डार्क सरकर बिल्कुल जड़ से खतम हो जाएंगे आई होप आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी पिलिची से लाइक और शेयर जरू कीजिए और हमारे चेनल को सब्सक्राइब करना ना भूले